स्वागत है मित्रों आज जो कविता मैं आपके लिए पढ़ने वाला हूँ वो आपको नई प्रेड़ना से भर देगी कविता का सिर्षक है डर और कविता के लेखक है खलिल जिब्रान तो आईए कविता पढ़ते हैं ऐसा कहा जाता है कि समुद्र में प्रवेश करने से पहले नदी डर से कापती है वो पीछे मुर कर उन रास्तों को देखती है जिस पर उसने यात्रा की है परवतों की चोटियों से जंगलों और गाउं को पार करती हुई लंबी घुमावदार सरकें और उसके सामने वह एक महा सागर देखती है जो इतना विसाल है मानो ऐसा लगता है कि उसमें प्रवेश करना हमेशा के लिए गायब हो जाने के अलावां और कुछ नहीं लेकिन दुसरा कोई रास्ता नहीं है नदी वापस नहीं जा सकती कोई भी वापस नहीं जा सकता अस्तित्तों में वापस जाना असंभव है महा सागर में प्रवेश करने के लिए नदी को जोखिम उठाना ही पड़ता है क्योंकि तभी डर गायब होगा क्योंकि वहीं से नदी को पता चलेगा कि यह महा सागर में गायब हो जाने के बारे में नहीं है बलकि खुद महा सागर हो जाने में आसा है आपको यह कविता पसंद आई होगी अगर कविता पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और इसे उन मित्रों के साथ भी साजा करें जो कविता पढ़ने या सुनने में रुची रखते हैं तो धन्वाद आपका दिन सुभो